Israel और हमास के बीच चल रही जंग को आज सत्रह दिन हो गए हैं। वहीं इजरायली सेना लगातार गाजा में कार्रवाई कर रही है। इसी कड़ी में सोमवार सुबह इजरायली सेना ने गाजा पर हवाई हमले किए। इसके अलावा इजरायली वायु सेना ने साउथ लेबनान के कुछ ठिकानों पर भी कार्रवाई की। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इजरायली सेना ने उत्तरी गाजा में जबालिया शरणार्थी शिविर के पास एक घर को निशाना बनाया, जिसमें कई फिलिस्तीनी नागरिक मारे गए हैं और कई अन्य घायल भी हुए हैं। गाजा में स्वास्थ्य अधिकारियों ने बताया कि इजराइल की ओर से दो सप्ताह से जारी बमबारी में कम से कम चार हज़ार छह सौ से ज़्यादा लोग मारे गए हैं। हमास ने एक बयान में कहा कि हमास नेता इस्माइल हानिये और ईरान के विदेश मंत्री होसैन ने रविवार को इजराइल द्वारा गाजा पर जारी कार्रवाई को लेकर चर्चा की। दोनों के बीच फोन पर बातचीत हुई। बता दें कि सात अक्टूबर को हमास ने इजराइल पर हमला कर दिया था। इस हमले में इजराइल के चौदह सौ से ज़्यादा लोग मारे गए थे। वहीं लगभग दो सौ से ज़्यादा लोगों को हमास ने बंधक बना लिया था, जिसके बाद इजराइल ने हमास को खत्म करने के मकसद से हवाई हमला शुरू किया और लगातार बीते सत्रह दिन से फिलिस्तीन के हर उस जगह पर हमला कर रहा है जहां भी हमास के होने के आसार हैं। वहीं इजराइल अब फिलिस्तीन में ज़मीनी हमले के लिए भी तैयार है। इजराइल ने गाजा के आसपास टैंक और सैनिकों की तैनाती भी कर दी है। इजराइल की सेना ने कहा है कि उसने हिजबुल के अन्य ठिकानों पर हमला किया, जिसमें एक परिसर और एक निगरानी चौकी भी शामिल है। बता दें कि गाजा में सैकड़ों किलोमीटर की सुरंगों का जाल है, जिसका इस्तेमाल हमास संगठन अपने छिपने के लिए और रहने के लिए करता है। इजराइल को आशंका है कि उसके सैनिक पर घात लगाकर हमास हमला करने के लिए बैठा हुआ है। वहीं इस वजह से लगातार इजराइल फिलिस्तीन पर हमला कर रहा है और पुरजोर कोशिश कर रहा है कि हमास को पूरी तरीके से खत्म कर दे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए LokmatHindi को जरूर सब्सक्राइब करें।